नमस्कार, Bullion Weekly Outlook में आपका स्वागत है पिछले अप्ते के अगर हम बात करें तो M6 Bulldex के अंदर हमने 50% की गिरावट आते हुए दिखी जिसके Composition में सोने में 1% की गिरावट और चांदी में करीबन 0.26% की तेजी आते हुए दिखाए दिखी हमने देखा फेट के अप्डेट के बाद कहीं ना कहीं 3 इंटरसेट भढ़ने की बाते हो रही है 2022 में जिसके चलते सोने को दबाव लेना चाहिए था बट डॉलर विक्नेस बॉंड इल के गिरावट के चलते हमने सोने में एक बाउंस आते वे देखा इंटरनेसल में और प्राइजस अठासो के उपर कंटीन्यू मेंटेन रही डॉमिस्टिक मार्केट में गिरावट का एक कारण ये भी था कि रुपए में एक अच्छी खासी मजबूती आते वे दिखाए थी जिसके चलते हमने डॉमिस्टिक मार्केट में सोने में और चांदी में एक अंडर पर्फॉरमेंस बनते वे दिखा बट ओवर ओल हमें लगता है लोवर लेवल पे एक बाइंग इनिशेट करके चलना चाहिए जी जंसे करुणा का जो कंसर्ण है वो सोने और चांदी को आगे जाके भी सपोर्ट करता हुआ दिखाई देगा हॉलिडे मूर था जिसके वालिम्स काफी कम थे अल्मोस्ट हमने 30-40-40% के वालिम में ट्रॉप देखे week on week में जिसके चलते मार्केट एक सुस्त रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया अगले अक्ते के लिए 47.900 के करीब हमें गोल्ड लेके चलना चीए 47.600 के स्टॉप लोस से 48.400 तक का टार्गेट देखने मिल जाएगा वहीं अगर चांदी की बात करें तो चांदी में भी 6.500, 6.600 के करीब लेके चलिए 64.000 तक का भी लेवल दिखा दे अगर मार्केट में वाल्ड रेटी में रहती है तो वहीं एनर्जी इंडेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 1.5% की तेजी बनते वे दिखाई दी यहाँ पे हमने देखा कि क्रूड मे साथ में हमने देखा युएस से जो डेटा पॉइंट थे वह भी काफी अच्छे थे इन्वेंटरी में तो ड्रॉप था ही जिसके चलते प्राइज को एक अच्छा कासा सपोर्ट मिलतावा दिखाई दिया इनॉल अगर हम अगले हपते की बात करें तो एनर्जी के अंदर च चौपन सो बीस तीस के करीब के पुल बैक पे लेके चलिए चपन सो पचास से सतावन सो तक का लेवल कुरूड आइल में देखने मिल जाएगा वही नैच्छल कैस में हमने देखा एरोपियन मार्केट में फिर से एनर्जी के भाव तेज होते हुए दिखाई दिये जिसके चलते हैं प्राइजिस के अंदर एक अच्छी खासी तेजी बनते वे दिखाई दी एज ओफ नौ तीन सो के ऊपर प्राइज बिल्कुल सस्टेन नहीं कर पा रहें इन्वेंटरी डिटा के बाद हमने 271 का भी लो लगते वे देखा कहीना कहीं प्राइज दोसो सब्ता से ती प्राइजिस को सपोर्ट कर रहें साथ में हमने इन्वेंटरी में फॉल बैक आते हुए देखा जो प्राइजिस को सपोर्ट करता हुआ दिखाई दिया ओवर और पूरे बेस मेटल पैक के अंदर शॉट कवरिंग के चलते प्राइजिस को एक अच्छा का सपोर्ट मिलता दिखाई दे रहा है 284-85 के करीम लेके चलिए 295 तोड़ने पर 295 तक का लेवल हम जिंक में देख पाएंगे वहीं निकल की अगर हम बात करें तो आइरन ओर के भाव में अच्छी तेजी के चलते प्राइजिस को अच्छा बूस्ट मिला हुआ है जो कहिना कई 1580 तक का भी दिखा सकता है अलिमिनियम और जिंक दोनों में ही बेताशा अच्छी शॉट कवरिंग हुई है अलिमिनियम में हमने देखा पावर कटल्मेंट के चलते प्राइजिस को सपोर्ट मिला हुआ है जो कुछ दिनों में 240 तक का भी लेवल दिखा सकता है वहीं लैड के अंदर भी हमने देखा पाइजस 190 के ऊपर अच्छे से होल्ड कर रहा है जो 195 से 196 तक का लेवल दिखा सकता है तो पूरे कमार्टी मार्केट में एक खाली कंसर्ण जो है वह वोल्यूम को लेकर है विकास हॉलिडे मूड है बट बाई और ड्रॉप की रणनीती पूरे बेस मेटल में कर दिए जो है जो है।